नमस्कार, मैं हूं ब्रिजेश और आप देख रहे हैं ABV एंटरटेनमेंट। दोस्तों, टीवी सीरियल अनुपमा की कहानी अब पूरी तरह बदल गई है। शो में सभी बच्चे बड़े हो गए हैं और अनुपमा उनकी अनुमा बन गई है। बीते एपिसोड में देखने के लिए मिला था कि अनुपमा द्वारका जाने का फैसला ले लेती है। वहां पर वह जाकर आध्या के लिए मन्नत मांगने का फैसला लेती है। अब वह उसी आश्रम में रुकने का फैसला करेगी जहां आध्या उसे मिलेगी। अपकमिंग एपिसोड में वहीं देखने के लिए मिलेगा कि डॉली की हालत और ज़्यादा खराब होगी। दूसरी तरफ आध्या अनुपमा की याद में तड़पेगी। आइए हम आपको बताते हैं कि शो में आगे और क्या-क्या होने वाला है। टीवी सीरियल अनुपमा में दिखाया जाएगा कि डॉली अपनी बेटी को बार-बार फ़ोन करती है, लेकिन वह फ़ोन नहीं उठाती। तब डॉली अपना दर्द अपनी मां लीला बा से बयां करती है और चली जाती है। इस दौरान अनुपमा बा के पास आती है और डॉली का हमेशा ख्याल रखने के लिए कहती है। बदले में लीला मन ही मन दुआ करती है कि अनुपमा को आध्या कभी न मिले। तभी हंसमुख लीला को जमकर सुनाता भी है। द्वारिका में आध्या अपने आश्रम के बच्चों के लिए पैसे का इंतजाम करने में लगी रहती है और रात में उन्हें बिना लाइट के सुलाती है और इस दौरान वह अनुपमा को याद करती है, लेकिन तभी वह अपनी माँ को मरा हुआ भी मान लेती है। अब शो में आगे दिखाया जाएगा कि अनुपमा अगले दिन द्वारिका के लिए निकलती है, लेकिन तभी उसकी घर में लीला और डॉली से बहस हो जाती है, लेकिन वह अंश के साथ द्वारिका निकल जाती है। तभी द्वारिका में आध्या प्रेम से टकराती है और दोनों के बीच थोड़ी सी केमिस्ट्री दिखाई जाती है। तभी आध्या प्रेम को वो लिफाफा देती है जिसमें अनुपमा की मन्नत के पैसे होते हैं, लेकिन ये बात उसे पता नहीं होता है। प्रेम भी ये पैसा उसे ही द्वारिकाधीश के आगे चढ़ाने के लिए बोल देता है। शो में अब आगे दिखाया जाएगा कि अनुपमा बस स्टैंड पर आध्या का इंतजार कर रही है और आध्या उसे लेने आती है। तब यहाँ पर दोनों का आमना सामना भी हो जाता है। अब अपकमिंग एपिसोड में क्या ट्विस्ट आएगा ये जानने के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।